इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं ये बड़ा जटका लगा है लगातार जो मामला है वो कोट में चल रहा है और कल भी हाई कोट ने इसको लेकर एक पैसला दिया था और अब राउज एवेन्यू कोट से भी के जिवाल को ये बड़ा जटका लगा है इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं लगातार 21 मार्च से वो गिरफतार किये गए थे 21 मार्च को एडी उससे पहलें को कई सारे समन से यहां पर भेजती है और अब राउज एवेन्यू कोट से के जिवाल को ये बड़ा जटका लगा है आपको बता दें वकीलों स करने का भी वही बड़ाया नहीं जा सकेगा जैसे की मांग केज रिवाल की ओर से लगातार की जा रही थी और दीपक विश्ट इस वक्त नहीं साथ फोल लाइन पर जुड़े हैं दीपक और क्या जानकारी कि यह सामने कुल करेंगी क्या वजही थी क्योंकि केज रिवाल की तरफ से कहा गया था कि उनके जो मामले लंबित है उनकी जानकारी के लिए वकीलों से मिलना जरूई होता और पर वकीलों से उनकी मुलाकात नहीं होती जेल में वकील आएंगे तो उनका समय जो है अत्रिक्त दिया जाओ और यह समय बढ़ानों को लेकर यहां बर कहा गया था लेकर यह याची का खारीज होने के बाद काफी जटका कहा जा सकता है जी यह बड़ा जटका है के जिवाल कोई क्यों की लगातार वो मुलाकात का जो वक्त था वकीलों के साथ उसको बढ़ाने की मांग कर रहे थे और इसी को लेकर उन्होंने याची का भी डाली गई थी उनकी और से राउजवेनी कोट में जो अब खारिज कर दी गई है दीपक विष्ट लगातार हमारे साथ जुड़े हुएं दीपक अब आगी का रास्ता क्या होगा देखे यहां पर वक्त जो है काफी तकलीफू भरा के जिवाल के लिए है लेकिन क्या कोई विकल्प अभी उनके पास बचा हुआ है गब तक जो वक्त निर्धारित था हफते में केवल स दो बार ही वो वकीलों के साथ मुलाकात कर सकते दो है झाल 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 झाल